ओम शान्ती, आज है 15 फरवरी 2021, मीठे प्यारे बाबा के माहवाक्य सुनेंगे, मुरली का सार है, मीठे बच्चे, यह संगम युग है, चर्ती कला का युग, इसमें सभी का भला होता है, इसलिए काहा जाता, चर्ती कला तेरे भाने सर्व का भला, प्रश्न है, बाबा सभी भ्रामन बच्चों को बहुत बहुत बधाईयां देते हैं, क्यों? उत्तर है, क्योंकि बाबा कहते, तुम मेरे बच्चे मनुश्य से देवता बनते हो, तुम अभी रावन की जंजीरों से छूटते हो, तुम स्वर्ग की राजाई पाते हो, पास विद ओनर बनते हो, मैं नहीं, इसलिए बाबा तुम्हें बहुत बहुत बधाईयां देते है तुम आत्माई पतंग हो, तुम्हारी डोर मेरे हाथ में है, मैं तुम्हें स्वर्ग का मालिक बनाता हूँ, गीत है, आखिर वहे दिन आया आज, ओम शान्ति यह अमर कथा कौन सुना रही है, अमर कथा कहो, सत्य नारायन की कथा कहो, वा तीजरी की कथा कहो, तीनों मुख्य है, अभी तुम किसके सामने बैठे हो, और कौन तुमको सुना रही है, सत्संग तो इसने भी बहुत किया है, वहां तो सब मनुष्य देखने में आते हैं, कहेंगे फलाना सन्यासी कथा सुनाते हैं, शिवानन्द सुनाते हैं, भारत में तो धेर सत्संग है, गली-गली में सत्संग है, माताएं भी पुस्तक उठाए, बैठ सत्संग करती हैं, तो वहां मनुश्य को देखना पड़ता है लेकिन यहां तो वंडर्फुल बात है तुम्हारी बुद्धी में कौन है परमात्मा तुम कहते हो अभी बाबा सामने आया हुआ है निराकार बाप हमको पढ़ाते हैं मनुश्य कहेंगे वह इश्वर तो नाम रूप से न्यारा है बाप समझाते हैं कि नाम रूप से न्यारी कोई चीज है नहीं तुम बच्चे जानते हो यहां कोई भी साकार मनुश्य नहीं पढ़ाते हैं और कहां भी जाओ सारी वर्ल्ड में साकार ही पढ़ाते हैं यहां तो सुप्रीम बाप है जिसको निराकार गौड़ फादर कहा जाता है वे निराकार साकार में बैट पढ़ाते हैं यह बिलकुल नई बाद हुई जनम बाई जनम तुम सुनते आए हो यह फलाना पंडित है, गुरु है धेर के धेर नाम है भारत तो बहुत बड़ा है जो भी कुछ सिखलाते हैं, समझाते हैं वे मनुश्य ही हैं मनुश्य ही शिश्य बने हुए हैं अनेक प्रकार के मनुश्य हैं फलाना सुनाते हैं हमारे शरीर का नाम लिया जाता है भक्ती मारग में निराकार को बुलाते हैं कि हे पतिद पावन आओ, वही आकर बच्चों को समझाते हैं, तुम बच्चे जानते हो कि कल्प कल्प सारी दुनिया जो पतिद बन जाती है, उनको पावन करने वाला एक ही निराकार बाप है, तुम यहां जो बैठे हो, तुम्हारे में भी कई बच्चे हैं, जो कच्चे हैं, कोई पक्के हैं, क्योंकि आधा कल्प तुम देह अभिमानी बने हो, अब देही अभिमानी इस जनम में बनना है, तुम्हारी देह में रहने वाली जो आत्मा है, उनको परमात्मा बैठ समझात आत्मा ही संसकार ले जाती है। आत्मा कहती है और्गन्स द्वारा की मैं फलाना हूं परंतु आत्म अभिमानी तो कोई है नहीं। बाप समझाती हैं जो इस भारत में सूर्यवंशी चंद्रवंशी थे वही इस समय आकर भ्रामन बनेंगे फिर देवता बनेंगे। मनुष्य दे अभिमानी रहते के आदती हैं। देही अभिमानी रहना भूल जाते हैं। इसलिए बाप घड़ी-घड़ी कहते हैं देही अभिमानी बनू। आत्मा ही भिन-भिन चोला लेकर पाट बजाती है। यह हैं उनके औरगंस। अब बाप बच्चों को कहते हैं मन-मनाभव। बाकी सिरफ गीता पढ़ने से कोई राज्य बागे थोड़े ही मिलेगा। त्रिकाल दर्शी बनाया जाता है। रात दिन का फरक हो गया। बाप समझाते हैं मैं तुमको राज्योग सिखाता हूँ। कृष्ण तो सत्युग का प्रिंस है। जो सूर्यवंशी देवताएं थे उनमें कोई ज्यान है नहीं। ज्यान तो प्राय लोप हो जाएगा। ज् सत्युग में दुर्गती में कोई होता ही नहीं। वह है ही सत्युग। अभी है कल्युग। भारत में पहले सूर्यवंशी आठ जनम फिर चंद्रवंशी बारा जनम। यह एक जनम अभी तुम्हारा सबसे अच्छा जनम है। तुम हो प्रजा पिता भ्रह्मा यह है सर्वोत्तम धरम। देवता धरम सर्वोत्तम धरम नहीं कहेंगे। ब्रामर धरम सबसे उच्छा है। देवताएं तो प्रालब्द भोगते हैं। आजकल बहुत सोशल वरकर हैं। तुम्हारी है रुहानी सर्विस। वह है जिस्मानी सर्विस। रुहानी सर्विस। एक ही बार होती है, आगे ये सोशल वरकर आदी नहीं थे, राजा रानी राज्य करते थे, सत्युक में देवी देवता धरम था, तुम ही पूज्य थे, फिर पुजारी बने, लक्ष्मी नारायन द्वापर में जब वाम मारग में जाते हैं, तो मंदिर बनाते हैं, पहले पहले शिव का बनाते हैं, वह है सर्व का सद्गती दाता, तो उनकी जरूर पूजा होनी चाहिए, शिबाबा ने ही आत्माओं को निर्विकारी बनाया था न, फिर होती है देवताओं की पूजा, तुम ही पूज्य थे, फिर पूजारी बने, बाबा ने समझाया है, चक्र को याद करते रहो, सीड़ी उतरते उतरते, एकदम पट पर आकर पड़े हो, अब तुम्हारी चर् चर्तिकला तेरे भाने सर्व का भला, सारी दुनिया के मनुष्य मात्र की अब चर्तिकला करता हूँ, पतित पावन आकर सबको पावन बनाते हैं, जब सत्यूग था, तो चर्तिकला थी, और बाकी सब आत्माएं मुक्तिधाम में थी, बाब बैट समझाते हैं, मीठे मीठे बच्चों, मेरा जनम भारत में ही होता है, शिबाबा आया था, गाया हुआ है, अब फिर आया हुआ है, इसको कहा जाता है, राजस्व अश्वमेद अविनाशी रूद्र ग्यान यग्य, सुराज्य पाने के लिए यग्य रचा हुआ ह विग्न भी पढ़ते थे, अब भी पढ़ रहे हैं, माताओं पर हत्याचार होते हैं, कहते हैं बाबा हमको ये नगन करते हैं, हमको ये छोडते नहीं है, बाबा हमारी रक्षा करो, दिखाते हैं द्रोपती की रक्षा हुई, अभी तुम 21 जनमों के लिए बेहत के बाप से वर्षा लेने आये हुँ, याद की यात्रा में रहकर अपने को पवित्र बनाते हुँ, फिर विकार में गए तो खलास, एकदम गिर पड़ेंगे, इसलिए बाब कहते हैं पवित्र जरूर रहना है, जो कल्प पहले बने थे, वही पवित्रता की प्रतिग्या करेंगे, फिर कोई पवित्र रह सकते हैं, कोई नहीं रह सकते हैं, मुख्य बात है याद की, याद करेंगे, पवित्र रहेंगे, और स्वदर्शन चक्र फिराते रहेंगे, तो फिर उँच पद पाएंगे, विश्नु के दो रूप राज्य करते हैं न, परंतु विश्नु को जो शंक चक दे दिया है वहे देवताओं को नहीं था लक्षमी नारायन को भी नहीं था विश्नु तो सुक्षम वतन में रहते हैं उनको चक्र के नौलेज की दरकार नहीं है वहाँ मूवी चलती है अभी तुम जानते हो कि हम शान्तिधाम के रहने वाले हैं वहे है निराकारी दुनिया अब आत्मा क्या चीज है, वहे भी मनुश्य मात्र नहीं जानते। कह देते आत्मा सो परमात्मा। आत्मा के लिए कहते हैं, एक चमकता हुआ सितारा है, जो ब्रिकुटी के बीच रहता है। इन आखों से देख ना सके। भुल कोई कितना भी कोशिश करे, शीशे आदी में बंद करके देखे की देखें की आत्मा निकलती कैसे है। कोशिश करते हैं, परंतु किसी को भी पता नहीं पड़ता है, आत्मा क्या चीज है, कैसे निकलती है। बाकी इतना कहते हैं, आत्मा स्टार मिसल है, दिव्वे दृष्टी बिगैर उसको देखा नहीं जाता, भक्ती मारग में बहुतों को साक्षातकार होता है, लिखा हुआ है, अर्जुन को साक्षातकार हुआ अखंड जोती है, अर्जुन ने कहा हम सह नहीं कर सकते, बाप समझ इतना तेजों में आदी कुछ है नहीं, जैसे आत्मा आकर शरीर में प्रवेश करती है, पता थोड़े ही पड़ता है, अब तुम भी जानते हो कि बाबा कैसे शरीर में प्रवेश कर बोलते हैं, आत्मा आकर बोलती है, यह भी ड्रामा में सारी नूंध है, इसमें कोई के त प्राकत की बात नहीं आत्मा कोई शरीर छोड़ जाती नहीं है यह Sाक्षातकार की बात है बंदर्फुल बात है ना बाप कहते हैं मैं भी साधारन तन में आता हूँ आत्मा को बुलाते हैं आगे आत्माओं को बुला कर उनसे पूछते भी थे अभी तो तमोप्रधान बन गए है न बाप आते ही इसलिए हैं कि हम जाकर पतितों को पावन बनाए कहते भी हैं 84 जनम तो समझना चाहिए कि जो पहले आए हैं उन्होंने ही जरूर 84 जनम लिये हूंगे वह तो लाखो वर्ष कह देते हैं अब बाप समझाते हैं तुमको स्वर्ग में भेजा था तुमने जाकर राज्य किया था तुम भारतवासियों को स्वर्ग में भेजा था राज्योक सिखाया था संगम पर बाप कहते हैं मैं कल्प के संगम योगे आता हूं गीता में फिर युगे-युगे अक्षर लिख दिया है. अभी तुम जानते हो, हम सीड़ी कैसे उतरते हैं, फिर चड़ते हैं. चड़ती कला, फिर उतरती कला. अभी यह संगम युग है सर्व की चड़ती कला का युग सब चड़ जाते हैं सब उपर में जाएंगे फिर तुम आएंगे स्वर्ग में पाठ बजाने सत्युक में दूसरा कोई धरम नहीं था उनको कहा जाता है वाइसलेस वर्ड फिर देवी देवताएं वाम मार्क में जाकर सब विशिज होने लगते हैं यथा राजारानी तथा प्रजा बाप समझाते हैं हे भारतवासी तुम वाइसलेस वर्ड में थे अब है विशिस वर्ड अनेक धरम है बाकी एक देवी देवता धरम नहीं है जरूर जब ना हो तब तो फिर स्थापना हो बाप कहते हैं मैं भ्रम्मा द्वारा आकर आदिसनातन देवी देवता धरम की स्थापना करता हूं यहां ही करेंगे ना सूक्षम वतन में तो नहीं करेंगे लिखा हुआ है भ्रम्मा द्वारा आदिसनातन देवी देवता धरम की रचना रचते हैं तुमको इस समय पावन नहीं कहेंगे पावन बन रही है टाइम तो लगता है न पतित से पावन कैसे बने यह कोई भी शास्त्रों में नहीं है बास्तम में महिमा तो एक बाप की है उस बाप को भूलने के का ही ओर्फन बन पड़े हैं लड़ते रहते हैं फिर कहते हैं सब मिलकर एक कैसे हूँ भाई भाई है न बाबा तो अनुभवी है भक्ती भी इसने पूरी की है सबसे अधिक गुरू किये हुए है अब बाप कहते हैं इन सब को छोड़ो अब मैं तुमको मिला हुआ हूँ सर्व का सद्गती दाता एक सथ श्री अकाल कहते हैं न अर्थ नहीं समझते पढ़ते तो बहुत रहते हैं बाप समझाते हैं अभी सब पतित हैं फिर पावन दुनिया बनेगी भारत ही अविनाशी है यह कोई को पता नहीं है भारत का कभी विनाश नहीं होता और ना कभी प्रले होती है यह जो दिखाते हैं सागर में पीपल के पत्ते पर शिरी कृष्ण आये अब पीपल के पत्ते पर तो बच्चा आ ना सके बाप समझाते हैं तुम गर्ब से जनम लेंगे बड़े आराम से वहां गर्ब मेल कहा जाता है यहां है गर्ब जेल सत्यूग में हैं गर्ब मेहल आत्मा को पहले से ही साक्षातकार होता है यह तन छोड दूसरा लेना है वहां आत्म अभिमानी रहते हैं मनुष्य तो ना रचैता को ना रचना के आदी मध्य अंध को जानते हैं अभी तुम जानते हो बाप है ग्यान का सागर तुम मास्टर सागर हो तुम माताएं हो नदिया और यह गोप है ग्यान मान सरोवर यह ग्यान नदिया है तुम हो सरोवर प्रविर्ती मार्ग चाहिए ना तुम्हारा पवित्र ग्रस्त आश्रम था अभी पतित है बाप कहते हैं यह सदेव याद रखो कि हम आत्मा हैं एक बाप को याद करना है बाबा ने फर्मान दिया है कोई भी देहधारी को याद ना करो इन आखों से जो कुछ देखते हो वह सब खतम हो जाना है इसलिए बाब कहते हैं मन मना भव मध्या जी भव इस कब्रिस्तान को भूलते जाओ माया के तुफान तो बहुत आएंगे इनसे डरना नहीं है बहुत तुफान आएंगे परंतु कर्मेंद्रियों से कर्म नहीं करना है तुफान आते हैं तब जब तुम बाब को भूल जाते हो यह याद की यात्रा एक ही बार होती है वह है मृत्यू लोग की यात्राएं अमर लोग की यात्रा यह है तो बाप कहते हैं कोई भी देहधारी को याद ना करो बच्चे शिवजन्ती की कितनी तारे भेजते हैं बाप कहते हैं ततत्वम तुम बच्चों को भी बाप बधाईयां देते हैं वास्तव में तुमको बधाईयां हो क्योंकि मनुष्य से देवता तुम बनते हो फिर जो पास्विद ओनर होंगे उनको जास्ती माक्स और अच्छा नंबर मिलेगा बाप तुमको बधाईयां देते हैं कि अब तुम रावन की जंजीरों से छूटते हो सभी आत्माई पतंगे हैं सबकी रसी बाप के हाथ में हैं वह सबको ले जाएंगे सर्व के सद्गती दाता हैं परंतो तुम स्वर्ग की राजाई पाने के लिए पुर्शार्थ कर रहे हो अच्छा, मीठे मीठे सिकिलदे बच्चों प्रती मात पिता, बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉनिंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस्ते हम रुहानी बच्चों की रुहानी बाप दादा को दिल वा जान, सिक वा प्रेम से नमस्ते, नमस्ते, नमस्ते जी धारना के लिए मुख्य सार है पहली पॉइंट पास्वित ओनर होने के लिए एक बाप को याद करना है किसी भी देहदारी को नहीं इन आखों से जो दिखाई देता है उसे देखते भी नहीं देखना है दूसरी पॉइंट हम अमर लोग की यात्रा पर जा रहे हैं इसलिए मृत्यू लोग का कुछ भी याद ना रहे इन करमेंद्रियों से कोई भी विकरम ना हो यह ध्यान रखना है वर्दान है अतियंद्रिय सुख में स्थिती द्वारा अनेक आत्माओं का आवाहन करने वाले विश्व कल्यान कारी भव अतियंद्रिय सुख में स्थिती द्वारा अनेक आत्माओं का आवाहन करने वाले विश्व कल्यान कारी भव बाबसंचाते जितना लास्ट करमातीद स्टेज समीब आती जाएगी उतना आवास से परे शान स्वरूप की स्थिती अधिक प्रिये लगेगी इस स्थिती में सदा अतियंद्रिय सुख की अनुभूती होगी और इसी अतियंद्रिय सुख में स्थिती द्वारा अनेक आत्माओं का सहच आवाहन कर सकेंगे यह पावरफुल स्थिती ही विश्व कल्यानकारी स्थिती है इस स्थिती द्वारा कितनी भी दूर रहने वाली आत्माओं को संदेच पहुचा सकते हो स्लोगन है हर एक की विशेषता को सम्रिती में रख फेत्फुल बनो तो संगठन एकमत हो जाएगा हर एकी विशेषता को सम्रिती में रख फेत्फुल बनो तो संगठन एकमत हो जाएगा अच्छा, ओम शान्ती